Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम assertion and reasoning का टॉपिक पढ़ेंगे, लेकिन Accounts में Accounts में किस तरीके से गाइस assertion and reasoning को सॉल्व किया जाता है, क्या इसका बेसिक कंसेप्ट है, कितना इजी होता है इसे सॉल्व करना। सो गाइस आज की इस वीडियो में इसके कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझेंगे, बहुत आसान होता है, आप इजीली समझ जाओगे इसे। तो सबसे पहले हमने पहले कौन सी वीडियो करी थी, इकोनॉमिक्स में assertion and reasoning करा था। नहीं देखी वीडियो तो ज़रूर देखना गाइस, बहुत आसान है उसमें समझना। उसी तरीके से हमारी Accounts में भी बहुत आसान है इसे समझना। देखो हम लोगों को दो चीज़ें गिवन होती है, एक ए और एक आर. ए बोले तो assertion एंड are बोले तो Reasoning. Assertion का मतलब होता है गाइस किसी भी चीज़ का तथ्य, किसी भी चीज़ का आंसर, किसी भी चीज़ का एस्पेक्ट। यानी कि अगर मैं आज ये कह दूँ बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं, बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं, लोगों की मतलब आप देख रहे हो बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं, ये एक तथ्य है। लेकिन अगर रीज़न की बात करूं कि कोविड नाइन्टीन ने बहुत लोगों का बिजनेस बंद कर दिया, कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत लोगों का बिजनेस बंद हो गया, तो सब ये Reasoning है। लेकिन हमें सबसे पहले इन दोनों को ही इंडिविजुअल जांचना होता है, यानी कि जो भी assertion गिवन होता है उसको हमें देखना है क्या ये बात सच है। तो अगर मैं बोलूँ कि बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं तो क्या ये बात सत्य है? अगर है तो हम उसे ट्रू बोलेंगे, नहीं है तो हम उसे फॉल्स बोलेंगे। फिर उसके बाद हम आर को भी सेम तरीके से परखेंगे कि वो सच है या गलत है। अगर मैं ये बोलूँ कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी लोगों के बिजनेस बंद हो गए, कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी लोगों के बिजनेस बंद हो गए, क्या ये बात सच है? बिल्कुल है, तो हम इसे भी सही करेंगे। तो यानी कि दोनों अगर सही हैं तभी हम उन दोनों के पीछे की वो जानेंगे कि क्या इसका रीज़न यही था। तो इन दोनों जो भी लाइंस हमारी होंगी उनके पीछे, अब मैं उन दोनों लाइनों को जोड़ के बोलती हूँ, ठीक है। बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं because Covid nineteen की वजह से काफ़ी लोगों के काम धंधे बंद हो गए। तो लाइन सही बन रही है ना, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी लोगों के रोजगार बंद हो गए। तो आपने क्या करा, उसके पीछे वो लाइन लगा दी, यानी कि assertion के पीछे ये लाइन लगा दी, क्या लिख के, because, यानी कि उसके कारण की वजह क्या यही थी, और अगर थी तो हमें ऑप्शंस दिए जाते हैं, उनमें से हमें करेक्ट ऑप्शन को चूज करना होता है। तो सबसे पहले आपको देखो ऑप्शंस क्या होंगे वो मैं आपको बाद में बताती हूँ, लेकिन आपको सबसे पहले दोनों को इंडिविजुअली चेक करना है, क्या दोनों बात सही है। अगर सही है तभी आप आगे बढ़ोगे, वरना आपका क्वेश्चन वहीं खत्म हो जाएगा। अगर इनमें से कोई एक भी जना गलत हो, अगर मैं ये कह दूं कि भाई बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं और Reasoning में मैंने एक बात लिख दी कि कोविड नाइन्टीन दो हज़ार सत्रह में आया था, तो क्या गलत हो जाएगा। तो हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, एक सही है दूसरा गलत है, काम खत्म। लड़ाई होती है ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में, अगर एक बंदा कहता है मेरी गलती वो सही है, लेकिन एक अगर गलत है तो वही बात खत्म हो जाती है। जो गलत होता है हम उसको गलत ठहरा देते हैं। लेकिन बात तब होती है जब दोनों सही हो, दोनों करेक्ट हो, तभी हमें क्वेश्चन को आगे बढ़ाना है, अदरवाइज क्वेश्चन वहीं स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, तो कोई भी सही और अगर एक सही एक गलत या ये सही ये गलत होगा, क्वेश्चन वहीं समाप्त। ठीक है, क्वेश्चन वहीं समाप्त। लेकिन अगर दोनों सही निकलते हैं तभी हमें उनके बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना है कि क्या इसके होने की वजह ये थी। ठीक है, और हमें जो चार ऑप्शंस गिवन होते हैं गाइस वो क्या होते हैं, दोनों correct, A and B, A and R are correct, दोनों सही है, and R is a correct explanation of A. जो मैंने अभी इससे पहले एग्जाम्पल दिया था कि बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत लोगों के काम धंधे बंद हो गए। तो इस केस में हम इसको चूज करते हैं कि दोनों चीज़ें सही है और आर जो है वो उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, आर जो बात कह रहा है वो सही कह रहा है, उसी की वजह से हमारा ये तथ्य निकल कर आया है। ठीक है, या फिर कई बार ऐसा हो सकता है दोनों सही होंगे लेकिन वो उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं होगी। अगर मैं ये कहूँ कि बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं और दूसरी जगह मैंने ये बोला कोविड नाइन्टीन जो है देश में चाइना की वजह से आया, ठीक है, मैंने दो लाइनें बोली, हालांकि दोनों सत्य हैं, लेकिन वो उसके पीछे का रीज़न जो है वो उसकी एक्सप्लेनेशन नहीं है। ये इसकी वजह से नहीं हुआ कि भाई चाइना की वजह से आया बट उसकी वजह से बेरोजगारी का क्या रिलेशन है, काम धंधे बंद हुए इसलिए बेरोजगारी आई है। ठीक है, तो ए एंड are correct हो सकते हैं दोनों, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो आर है वो इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो। और कई बार ऐसा होगा both A and R are incorrect, दोनों आपके गलत निकल सकते हैं। कई बार एक सही एक गलत, A is correct R is incorrect. कई बार हो सकता है R is correct and A is incorrect. तो आपको वो ऑप्शंस अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दे सकते हैं, बट मेन जो ऑप्शंस होते हैं वो यही होते हैं। चार ऑप्शंस आपको एमसीक्यूज में आते हैं तो वो इन्हीं में से ऑप्शंस आपको देते हैं, और जनरली करेक्ट ऑप्शन है और वो उसकी एक्सप्लेनेशन है या नहीं है तो वो ऐसा मिलता जुलता क्वेश्चन देते हैं। ठीक है, तो ये था बेस। अब हम एक चीज़ के मतलब एक चीज़ नहीं, case study के थ्रू इसको समझते हैं। लाइक क्वेश्चन ए एक करते हैं, assertion दे रखा है इन केस ऑफ शेयर। ये क्वेश्चन जो है गाइस आपके cbse सैंपल पेपर से लिए गए हैं। In case of share issued on a pro rata basis, जब भी हम शेयर इशू करते हैं प्रो राटा बेसिस पर, एक्सेस मनी जो भी हमें रिसीव्ड होती है at the time of application, application के समय पे ज़्यादा पैसा आ जाना, Can be utilise till allotment only, क्या वो सिर्फ यूटिलाइज अलॉटमेंट तक किया जा सकता है? तो नहीं जी, हम उस पैसे को आगे भी यूटिलाइज कर सकते हैं कॉल्स में भी, ठीक है। तो यानी कि ये बात तो ये गलत कह रहा है, तो हमने इसे रॉन्ग कर दिया। आर क्या है, company has to pay interest on calls in advance at the rate twelve percent adjustment towards calls. तो यस, जो भी हमारे पास अगर पैसा फालतू आ रखा होता है हमारे शेयर होल्डर्स का, तो हमें ट्वेल्व परसेंट पर एनम से उसे इंटरेस्ट देना होता है, तो ये बात सही है, ठीक है। तो अब इसमें हमें वो उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है नहीं है वो त, नहीं देखेंगे। क्यों? क्योंकि वो तभी देखेंगे जब दोनों सही हो। यहाँ पर एक गलत एक सही, क्वेश्चन खत्म। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, तो आपको ऑप्शन जो होगा डी दे रखा होगा या कोई भी ऑप्शन में दे रखा होगा R is correct and A is wrong, तो आपको उसे क्लिक करना होगा, ठीक है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है guys, the focus of calculation of working capital. Working capital ratio जो हम निकालते हैं रेशियो चैप्टर में, revolves around managing the operating cycle of the business. वो बिजनेस के ऑपरेटिंग साइकिल को कैलकुलेट करने के लिए निकालते हैं। बिल्कुल सही बात, वर्किंग कैपिटल निकाला ही इसलिए जाता है ताकि बिजनेस का ऑपरेटिंग साइकिल पता चल सके। सेकेंड चीज, It is because the concept of operating cycle is required to ascertain the liquidity of asset or urgency of payment to liability. हम वर्किंग कैपिटल रेशियो जो होता है गाइस वो इसलिए भी निकालते हैं, देखो करंट एसेट करंट लायबिलिटी से उसका रिलेशन होता है कि हम कितनी जल्दी अपनी लायबिलिटीज को पे करने के काबिल है। तो ये बात भी उसने सही कही है। अब दोनों सही हैं तो क्वेश्चन में हम ये चेक करेंगे कि क्या assertion के पीछे का रीज़न यही है। तो हम इस लाइन में सिर्फ एक क्योंकि वर्ड ऐड करेंगे, इसलिए ये हुआ, ये जो भी चीज़ हुई उसके पीछे का कारण ये था। The focus of calculation of working capital revolves around managing the operating cycle of the business. बिल्कुल होता है, because it is, इन्होंने तो ऑलरेडी इसमें दे रखा है because लगा हुआ है, it is because the concept of the operating cycle. तो क्या हम जो वर्किंग कैपिटल की कैलकुलेशन करते हैं वो हमारे ऑपरेटिंग साइकिल के इर्द गिर्द घूमती है, क्योंकि because जो कंसेप्ट है ऑपरेटिंग साइकिल का वो एसेट करंट एसेट पेमेंट से जो भी हमारी लिक्विडिटी मेंटेन रहेगी और हमें करंट लायबिलिटी की पेमेंट करनी होगी, तो हमारे पास पैसा आएगा तभी हम आगे पे कर सकते हैं। तो यानी कि ये दोनों सही हैं और ए जो है उसके पीछे का रीज़न are है, so R is the correct explanation of A, हम ये बोलेंगे। तो इस तरीके से हम लोग गाइज assertion and reasoning करते हैं इन Accounts. अगर आपको स्टिल ये टॉपिक डिफिकल्ट लगता है तो मुझे ज़रूर मैसेज कीजिएगा। Thank you.